remote work ने बेशक कंपनी की कल्चर की मंजरनामे को तब्दील कर दिया है, जिसने रस्म दफ्तर की दुनिया की दीनामियात को दोबारा शक्ल दे दी। जब कारमंद इख्तिलाफ़ी जग़राफ़ियाई मक़ामात से मिलकर काम करते हैं और उन्होंने इनामी काम करने के लिए मुख्तलिफ़ काम करने की इजाज़त दी है, तो कंपनियों को मुवाफ़क़त और इर्तिबात को बढ़ाने की ज़रूरत होती है और नेकी की नताइज की परफ़ॉर्मेंस को कदर देने की तरफ तवज्जो देनी चाहिए, जो आज़ादी और काम और ज़िंदगी के तवाज़ुन की अहमियत को इक़बाल करते हैं, जबकि जिस्मानी फ़ासले की कुछ मुश्किलात पैदा कर सकता है। वो तंज़ीमें जो काम करने वाली कारमंदों की तरफ से मज़बूत remote work culture पैदा करते हैं, इश्तहारदारी, डिजिटल मुंसलिकत को फ़रोग़ देने और तआवुन को मुमकिन बनाने वाली टेक्नोलॉजी में सरमायाकारी करने में कामयाब होते हैं। ये नया प्रोग्राम कंपनियों को अपनी सक़ाफ़ती शनाख़्त की अक्कासी बनाती और नवाज़ती हैं, तनसील की तवज्जो, मज़बूती और तशरीक मिशन की अहमियत पर ज़ोर देती है, जिसकी जिस्मानी फ़ासले की कोई अहमियत नहीं होती।